ओसुत्रधारी कमपणी एवं सहायक कमपणियां सुत्रधारी कमपणी एवं सहायक कमपणियों के पहले क्वेश्चन को इस बीडियो के मध्यम से आपके सामने सौल्व करने जा रहे हैं आपको ध्यान देना है पहला नमबर प्रश्ण आपके सामने है पूरे प्रश्ण को पहले अच्छे से पढ़ते हैं पढ़ने के बाद ही इसे सॉल्व करेंगे इन्होंने कहा है सुरेस लिम्टेट का चिठा निमना अनुसार है इसके सभी अंस महेस लिम्टेट द्वारा 4.95.000 रुपए में क्रे किये गई बाद में सुरेश 12% लाभांस की घोशडा करती है जो महेश लिम्टेट को विधियोत प्राप्त हो जाता है महेश लिम्टेट की पुस्तकों में जर्नल इंट्रियां कीजिए आपके सामने सुरेश लिम्टेट का संपत्तियों दाइतु से संबंधित बैलेंसीड बना करके दी गई है जिसमें अंसुपूजी 3,30,000 रुपया बैंके ओम अतिरेक 1,65,000 रुपया लेंदार 55,000 रुपया संपत्तियां 5,50,000 रुपय आपको महेश लिम्टेट की पुस्टकों में जर्नल इंट्री करनी है आपको अपनी कौपी में लिखना है जर्नल इंट्री इन दा बुक्स आउफ कमपनी का नाम किसकी पुस्टकों में? महेश लिम्टेट महेश Limited महेंस Limited की पुस्तकों में Journal Intery के लिए आपको column मनाना है Date Particular अब लेजर भोलियो Amount Debit और Amount Credit का Credit David Credit David लेजर भोलियो Particular और Date आपको ध्यान देना है पूरे प्रश्न को जब मैंने पढ़ा तो उन्होंने क्या कहा है सुरेस Limited का चिठ्था है सुरेस Limited का चिठ्था है और इसको खरीद कर रहा है महेंस Limited हम लोग महेंस Limited की पुस्तकों में जर्नल इंट्री कर रहे है हम लोग महेंस Limited की पुस्तकों में जर्नल इंट्री कर रहे है मैंने जर्नल इंट्री आपको बताई है ध्यान दिचेगा जर्नल इंट्री मैंने आपको बताई है investment in share of investment in share of subsidiary company का नाम क्या है subsidiary company का नाम है Surace limited debit Surace limited को कितने में रूपए में खरीदा जा रहा है 4,95,000 रुपय में खरीदा जा रहा है 4,95,000 रुपया और कितना पैसा देना पड़ेगा सेयर 4,95,000 का खरीदेंगे तो 4,95,000 रुपया कंपनी को देना पड़ेगा बैंके खाते में चला जाएगा पहली इंडरी आपको मैंने कर दिया सुरेज को खरीदा 4,95,000 में 4,95,000 रुपया पैमेंट करना पड़ेगा अब क्या कहा है कुश्चन में देखो अब इसमें कहा है कि सुरेज लिम्टेड 12% लाभांस की घोषड़ा करती है सुरेज लिम्टेड 12,00, कितना 12% लाभांस की घोषड़ा करती है 12% लाभांस आपको निकालना है ध्यान देना है 12% लाभांस कैसे निकलेगा किस पर अंकित मुल्य पर निकाला जाता है लाभांस इसको भी आपको ध्यान देना है 3,30,000 का 12% निकालिए गुड़े 12,000 भागे 100 49,600 रुपया लाभांस की घुसरा करेगी तो महेश कंपनी को मिलेगी बैंक अकाउंट देविड टू डिविडेंड आन सुरेश लिमिटेड कौन देगा सुरेश लिमिटेड देगा कितना पैसा देगा 49,600 डेविड में और 49,600 क्रेडिट में इसे आप अपनी कौपी में अपनी शुविधा अनुशार लिख सकते हैं उसके बाद हम आपको दूसरा नंबर कुश्चन बताने जा रहे हैं यहाँ पर आपको ध्यान देना है डिविडेंड डाउन सेयर लिम्टेड है डिविडेंड के अस्थान पर यही पैसा लिख देंगे डिविडेंड पैसा यहाँ लिखा जाएगा यहाँ पर अगर आप यह वाला पैसा लिख देंगे यह वाला सब्द तो आपको ज़्यादा चाही रहेगा इन्वेस्टमेंट इन सेयर आप सुरेश लिम्टेड ध्यान दिजेगा आपके पास क्या आया हुआ है आपके पास सुरेश का बिजनेस आया हुआ है हम लोग महस क्या कर रहे है सुरेश का बिजनेस आया हुआ है सुनेस के हाँ आपने इन्वेस्ट किया है पैसा आपके पास से गया है ये जो 49,600 रुपया किस पर निकाला गया 3,30,00 अंसों के अंकित मुल्य पर 12,1049,600 रुपया निकाला गया है अंसों के अंकित मुल्य पर लाभान से निकाला जाता है इसे आप अपनी copy में लिखें इसके बाद हम आपको दूसरा नंबर question बताने जा रहे हैं